Hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एंड अभी हम लोग यहाँ पे कुछ स्टॉक्स को देखेंगे एंड निफ्टी को देखेंगे एंड मार्केट में क्या अभी बेयरनेस रह सकती है कि नहीं रह सकती है, क्योंकि एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिला है एंड आज भी मार्केट कहीं ना कहीं फ्लैट रही है। तो आगे क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं वो सारी चीज़ों को भी हम लोग देखेंगे एंड कौन से अच्छे स्टॉक्स हैं उनको भी हम लोग देखेंगे। तो आप में से जो नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड दोस्तों प्लीज़ लाइक एंड कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि आ, मुझे भी पता लगे कि मेरी जो एनालिसिस है आप लोगों की उससे कुछ हेल्प हो रही है कि नहीं हो रही है। डेफिनेटली अगर आपको किसी स्टॉक के बारे में जानना हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। एंड अब शुरू करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हमारे पास में निफ्टी का चार्ट खुला हुआ है एंड ये यहाँ का डेली टाइम फ्रेम है। एंड आपको मैंने दिखाया भी था कि इस तरीके से इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करा था एंड फाइनली एक ब्रेक आया। एंड अगेन आज यहाँ पे ऊपर जाने का ट्राई किया, गैप अप भी खुले हम, बट दोस्तों वहाँ से एक सेलिंग आ गई जो थोड़ा सा एक निगेटिव सिनारियो था। एंड इसके कंपेयर में अगर आप देखोगे तो यूएस के मार्केट पॉजिटिव थे, बट अपने मार्केट में क्योंकि दोस्तों आपको पता होना चाहिए अब तो ये जो चुनाव आने वाले हैं इलेक्शंस, उसकी वजह से मार्केट में हमें इस तरीके की वोलेटिलिटी दिखाई दे रही है। एंड अगर आप इंडिया विक्स को भी देखते होगे तो आप देखोगे आज के दिन इंडिया विक्स सिक्सटीन थर्टीन परसेंट अप था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अब जैसे जैसे इंडिया विक्स की वैल्यू बढ़ती जा रही है, आप देखोगे सिक्सटीन पॉइंट फाइव पे चल रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट में बहुत एक्सट्रीमली वोलेटिलिटी है एंड ऐसे टाइम पे आपको बहुत ही कॉन्शियस रह के काम करना चाहिए, ठीक है। एंड यहाँ पे आप देखोगे मैंने इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया था कि टू हंड्रेड ई एम ए पे सपोर्ट करा है एंड अभी भी कहीं ना कहीं निफ्टी इसी के ही इसी रेंज में ही है, इसको ब्रेक नहीं किया है। एंड जैसे ही यहाँ से अगर ये इसको नीचे की साइड में ब्रेक कर देता है तो आपको एक अच्छा फॉल देखने को मिलेगा अप टू दिस लेवल बाईस हज़ार दो सौ, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को आप लोगों को ध्यान में देना है। एंड ऊपर के लिए देखो जो हम लोगों ने कल लेवल मार्क किया था बाईस हज़ार पाँच सौ तिरासी का, एंड देखोगे वहीं से ही निफ्टी नीचे आ गया है। और भी हम छोटे टाइम फ्रेम में चल के आपको ये चीज़ क्लियरली दिखाते हैं कि क्या आज रहा। आप देखोगे एग्जैक्टली मार्केट यहाँ से गैप अप खुला एंड एक बार ट्राई किया ऊपर जाने का, बट हमारे लेवल से आ, उसको ये निकाल नहीं पाया। एंड अगर निकलता तो काफ़ी अच्छा सिनारियो रहता, बट कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ देखोगे मार्केट फिर एक नीचे आया, उसके बाद में यहाँ पे रैली कंटिन्यू हुई। तो कुल मिला के आज के दिन जो आ, जो अप साइड में ट्रेड लिए होंगे वो भी आज फेल हुए होंगे, डाउन साइड वालों भी फेल हुए होंगे। मेनली आप देखोगे तो ऑप्शन सेलर्स का ही आज डे रहा है, कोई बहुत बड़ा यहाँ पे मोमेंटम नहीं मिला है, ठीक है। एंड अभी हम लोग यहाँ पे एक बार को मिड कैप में देख लेते हैं, मिड कैप में क्या दिख रहा है। तो डेली टाइम फ्रेम हम लोग यहाँ से लगा लेते हैं एंड यू कैन सी कि मिड कैप में भी कहीं ना कहीं दोस्तों एक काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे जो back to back green candle था, अब यहाँ पे एक सेलिंग दिखाई दे रही है। तो आने वाले टाइम में यहाँ पे भी एक सेलिंग आ सकता है, ठीक है। एंड फिलहाल तो आप देखोगे वन आवर टाइम फ्रेम में ये अभी एटलीस्ट सेवन हंड्रेड पॉइंट्स की गिरावट दिखा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे भी आपको कॉन्शियस रहना है। एंड आज दोस्तों आपने देखा होगा कि एक्सीडेंट जो भी पावर फाइनेंस क्रॉप थे, ये सब जितने भी पावर रिलेटेड थे पावर फाइनेंस वाले, तो इसमें आपको गिरावट देखने को मिली है काफ़ी अच्छी तरीके से। एंड इसके पीछे का रीज़न यही था कि आरबीआई की कुछ पॉलिसीज़ थी एंड उनकी कुछ गाइडलाइंस थी, इसी वजह से आपको इन सारे स्टॉक्स में एक सेलिंग प्रेशर दिखाई दिया है। बट अभी मैंने देखा रिपोर्ट्स में तो उसमें जो बड़े एनालिस्ट हैं उनका कहना है कि इससे कुछ खास इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों अभी यहाँ पे आप उसी हिसाब से डिसीजन ले सकते हो एंड अपने आपके जो भी Financial Advisors हैं आप उनसे पूछ सकते हो। एंड अभी देखो अब हम लोग अपने स्टॉक पे देख लेते हैं। तो कल जो हम लोगों ने स्टॉक डिस्कस किया था इससे पहले वाले सेशन में, that is Blue Dart, and you can see कि आज के दिन मार्केट काफ़ी साइडवेज था एंड बहुत गिरावट भी थी बहुत से स्टॉक में, बट यहाँ पे देखोगे आप सात परसेंट का यहाँ से एक गेन हमें मिला है। तो इस तरीके से अगर आपकी एनालिसिस रहेगी तो आप एक अच्छे यहाँ पे ट्रेड को कैप्चर कर सकते हो, ठीक है। आपको यहाँ पे पूरे लॉजिक के साथ में बताया गया था एंड सात परसेंट की यहाँ से तेज़ी है एंड हो सकता है अभी ये आने वाले टाइम में seven six seven thousand six hundred तक भी जाए, ठीक है। बट यहाँ पे बैक टू बैक दो ग्रीन कैंडल बन गई, तो I am hoping कि एक यहाँ पे हल्का सा करेक्शन आ सकती है। एंड अभी यहाँ पे देखोगे प्रेस्टीज स्टेट को हम लोगों ने डिस्कस किया था एंड यू कैन सी कि यहाँ पे भी स्टॉक अपने जैसे ही हाई को ब्रेक किया ऊपर निकल गया। एंड आपको क्लियरली मैंने ये चीज़ बताई थी कि अगर ये हाई ब्रेक करेगा तो आप यहाँ पे मोमेंटम ट्रेडिंग कर सकते हो, बट लॉन्ग नहीं जाना है क्योंकि ये कभी भी नीचे आ सकता है, ठीक है। ये मैंने आपको वन आवर पे समझाया था। एंड देखोगे दूसरा स्टॉक हम लोगों ने आपको आई थिंक पाँच छः दिन पहले दिया था, ये था दोस्तों ट्यूब इन्वेस्टमेंट। <clears throat> तो आप इसमें देखोगे कितने अच्छे से हम लोगों ने जब ये आर एस आई सिक्सटी के ऊपर गया था ऑलमोस्ट इस कैंडल पे बोला था जैसे इसका हाई ब्रेक होगा एंट्री बना लेनी है। एंड आज देखोगे कितना अच्छा यहाँ पे मूव मिला है फाइव परसेंट का। तो दोस्तों अगर आपने इसमें प्रॉफिट किया है तो मुझे ज़रूर बताइएगा एंड वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। एंड दोस्तों अब आगे देख लेते हैं हम लोग जो हमारे जिसमें हमें नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो पहला है Deep Industries and you can see कि इस तरीके से स्टॉक एक चैनल में चल रहा था एंड यहाँ पे फाइनली एक ब्रेकआउट हुआ एंड उसके बाद में इधर से रिट्रेस कर रहा है। एंड यहाँ पे इस पॉइंट पे इट कुड बी पॉसिबल, अभी तो यहाँ पे कोई सिनारियो नहीं है बाय करने का। एंड जैसे ही यहाँ पे हमें कुछ अच्छा सिनारियो दिखेगा, कुछ अच्छा वॉल्यूम एक्टिविटी या फिर यहाँ पे देखोगे मूविंग एवरेज ये टू हंड्रेड ई एम ए का जो ब्रेक होगा, या फिर दोस्तों इस तरीके से जो ये ट्रेंड लाइन बन रही है ये, ठीक है, ये जब ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तब भी हम यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं। तो अभी यहाँ पे आप इसको वॉच लिस्ट में रख सकते हो एंड आपको यहाँ से अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं कुछ ही टाइम में। एंड यहाँ पे अगला स्टॉक है शेयर इंडिया सिक्योरिटीज़ एंड इसको भी हम लोग एक बार डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे। इसको मैंने दोस्तों आप लोगों को एक बार यहाँ पे भी बताया था, बट कहीं ना कहीं दोस्तों तब से स्टॉक में कोई खास मोमेंटम नहीं आया है। एंड स्टॉप लॉसेज इस लेवल के नीचे दिए गए थे। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अभी यहाँ पे आप देखोगे एक स्ट्रगल है एंड यहाँ पे अगेन एक अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है एंड इस, इसके ऊपर जैसे ये क्लोजिंग आता है यहाँ से बहुत ही अच्छा ट्रेड होगा, क्योंकि दोस्तों एक रेंज बन रही है, रेंज के बाद में यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको मोमेंटम मिल सकता है। इसको भी अपने वॉच लिस्ट में रखना। एंड दोस्तों अगला स्टॉक है DCM Shriram. तो इसमें भी आप देखोगे तो कितना अच्छे से यहाँ पे प्राइस एक्शन दिख रहा है एंड यू कैन सी कि यहाँ पे ये लेवल भी ब्रेक हुए हैं एंड कहीं ना कहीं दोस्तों अभी स्टॉक यहाँ पे खड़ा हुआ है एंड ये भी एक इम्पॉर्टेंट इसका लेवल था वन ज़ीरो टू नाइन का एंड देखोगे आर एस आई सिक्सटी के ऊपर निकल चुका है। तो अगर ये कल को ये हाई ब्रेक होते हैं तो यहाँ पे एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है, इसको भी आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे मोमेंटम ट्रेडिंग के लिए मैं सजेस्ट करूँगा, जिसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया है, नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देख लेना। R S I and moving average based है वो स्ट्रैटेजी। एंड यहाँ पे देखोगे अगला स्टॉक है मैरिको, तो इसको एक बार हम लोग वीकली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। एंड आप यहाँ से देखोगे तो कुछ इस तरीके से स्टॉक चल रहा है। आप देखोगे ऑलमोस्ट दो तीन साल से स्टॉक एक ही रेंज में ही ट्रेड कर रहा है, ठीक है। एंड स्टिल यहाँ पे आप देखोगे वीकली टाइम फ्रेम में 200 मूविंग एवरेज के पास से हमें बाउंस मिल रहा है। एंड आप देखो ये इस तरीके से यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों अब ये 550 तक एटलीस्ट 560 तक ये जा सकता है। एंड अगर ये भी लेवल ब्रेक होते हैं तो फिर अगले टारगेट 600 के हैं। तो यहाँ पे आप एक ट्रेड ले सकते हो। एंड इसको एक बार हम लोग वन आवर में स्टडी करेंगे कि वन आवर में हमारी एंट्री है कि नहीं है। तो आप देखोगे क्लियरली कि वन आवर में स्टॉक थोड़ा सा रनअप करा हुआ है, एक रिट्रेस्ट अगर मिल जाता है तो यहाँ पे एक अच्छा आपको एंट्री मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से, या फिर दोस्तों यहाँ पे ये थोड़ा सा कंसोलिडेट करे इस पर्टिकुलर एरिया पे एंड उसके बाद में ये ऊपर जाए तो एक अच्छा ट्रेड आपको मिल सकता है। तो इस सारे स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में रखना, ठीक है। एंड जैसे ही इसमें आपको अपॉर्चुनिटीज़ दिखे आप यहाँ पे एंट्रीज बना सकते हो। एंड मेरी बात को याद रखना, अभी थोड़ा मार्केट में वॉलेटिलिटी ज़्यादा है तो आप अपने हिसाब से ही कम रिस्क में ही काम करें, ठीक है, अच्छे स्टॉक्स में ही काम करें, क्योंकि आ, आप अगर अच्छे स्टॉक्स में काम नहीं करोगे तो आपको फिर हो सकता है एक काफ़ी बड़ा नुकसान भी हो जाए। तो इस चीज़ का ज़रूर से ध्यान रखेंगे। एंड एनालिसिस अच्छा लगा हो तो मुझे ज़रूर से बताइएगा। तब तक के लिए bye bye, see you, take care.